Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 13 और 14 मार्च के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, इस video का PDF आप लोग को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए फिर इस क्लास की शुरुआत करते हैं इंपॉर्टेंट सेशन की। तो हमेशा की तरह हम शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। आज से कि क्या है, life is much better when you are living in the present moment. Life और भी अच्छी हो सकती है जब आप प्रेजेंट मोमेंट में जिए, यानी फ्यूचर के बारे में सोचें, बट इतना नहीं कि हाँ फ्यूचर के बारे में सोच सोच के टेंशन लेते रहें और अपने प्रेजेंट मोमेंट को ख़राब कर दें। तो अपने प्रेजेंट मोमेंट को खुल के जिए और हैप्पी रहें हमेशा। लाइफ इससे बहुत ही ज़्यादा आपकी खुशहाल हो जाएगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, India and which other country has relaunched the bilateral comprehensive free trade talks in New Delhi? देखिए क्वेश्चन में पूछा है कि भारत और किस अन्य देश ने नई दिल्ली में द्विपक्षीय व्यापक मुक्त व्यापार वार्ता शुरू की है। सही आंसर हो जाएगा कनाडा। देखो फ्रेंड, ये भी ध्यान रखिएगा कि ये जो वार्ता हुई है, जो टॉक हुई है, ये हुई कहाँ पे है? ये हुई है न्यू दिल्ली में। अब बात करते हैं इसके बारे में, तो इसमें कुछ सेक्टर्स को कवर किया जाएगा जिसमें इंक्लूड होंगे एग्रो प्रोडक्ट्स यानी आपके कृषि उत्पाद, केमिकल्स, फुटवेयर और टेक्सटाइल। तो ये सारे के सारे जो सेक्टर हैं वो इसमें शामिल होंगे। वहीं बात करते हैं भारत की तरफ से इस जो ये ट्रेड टॉक हुई है इसमें किसने पार्टिसिपेट किया है, तो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर पीयूष गोयल ने इसमें पार्टिसिपेट किया। वहीं उनकी कैनेडियन काउंटर पार्ट रही इसमें मैरी एनजी। तो दोनों ने यहाँ पे एक इंटरिम एग्रीमेंट पे साइन किया है। कुछ और न्यूज़ को हम एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं फ्रेंड्स, ताकि हमारा रिवीजन भी साथ साथ में चलता रहे। India and Australia have signed an MOU to promote tourism. Tourism को प्रमोट करने के लिए हाल ही में इन्होंने एक एमओयू साइन किया। इसके अलावा देखिए इंडिया और जापान ने अपने बायलेटरल स्वैप अरेंजमेंट जो है इसको रिन्यू किया है और उसको बढ़ाकर 75 बिलियन डॉलर तक इसको एक्सटेंड किया। वहीं देखिए नेपाल पहला ऐसा देश बना जिसने इंडिया के यूपीआई प्लेटफॉर्म को क्या किया, डिप्लॉय किया। इसके अलावा देखिए इंडोनेशिया की जो नई कैपिटल है अभी हाल ही में बनी है नुसंतारा, इसने पुरानी कैपिटल जकार्ता को रिप्लेस किया है। तो याद रखेंगे, डायरेक्टली पूछ लेंगे कि इंडोनेशिया की नई कैपिटल क्या बनी है, तो आंसर है नुसंतारा। सेकेंड क्वेश्चन है, who among the following addressed the inaugural session of the third edition of National Youth Parliament Festival. देखिए हाल ही में किसने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का जो तीसरा एडिशन हुआ है इसके इनॉग्रल सेशन को संबोधित किया है?
सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा अनुराग ठाकुर। तो अनुराग ठाकुर ने यहाँ पे जो है इसको संबोधित किया। अच्छा, ये सेशन हुआ कहाँ पे? तो ये जो फेस्टिवल ये आयोजन है इसका आयोजन किया गया पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल में न्यू दिल्ली में। अब इसका मेन मोटो क्या रहा? तो इसका मेन मोटो रहा to listen the views and voices of youth between the age group of 18 to 25 year, कि जो यूथ का एज ग्रुप है ना 18 से 25 साल का, उन सभी यूथ के जो विचार हैं, जो व्यूज़ हैं, उनके जो भी वॉइसेस हैं उनको सुनना इसका मेन उद्देश्य रहा। जिन जिन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया उन सभी को यहाँ पर सर्टिफिकेट भी डिस्ट्रीब्यूट किए गए। तो किसने किया है इसका इनॉग्रल सेशन का एड्रेस? तो आपका आंसर हो जाएगा अनुराग ठाकुर। चलिए फिर से हम कुछ और न्यूज़ को भी रिवाइज़ करेंगे साथ साथ में, जैसे हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने लॉन्च किया है भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन। वहीं देखिए प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने आरोग्य वनम को इनॉग्रेट किया, कहाँ पे? राष्ट्रपति भवन में। इसके अलावा देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने किसान ड्रोन यात्रा को इनॉग्रेट किया और हंड्रेड किसान ड्रोन्स को फ्लैग्ड ऑफ भी किया। साथ ही साथ में देखिए जो Railway प्रोटेक्शन फोर्स है, हाल ही में इन्होंने आहट ऑपरेशन शुरू किया टू कर्ब ह्यूमन ट्रैफिकिंग, यानी जो मानव तस्करी होती है उसको रोकने के लिए इनके द्वारा आहट ऑपरेशन को शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है civil aviation minister Jyotiraditya Scindia and Madhya Pradesh CM Shivraj Singh Chauhan jointly inaugurated the first drone school in which city. कौन से शहर में पहला जो ड्रोन स्कूल है इसका उद्घाटन किया? अच्छा, उद्घाटन किया किसने अगर ये पूछ लें तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे ज्योतिरादित्य सिंधिया और मध्य प्रदेश को जो सीएम है शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने मिलके इस ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया है। कहाँ पर किया है? तो इसे ग्वालियर में उद्घाटन इसका किया गया है। देखिए ये जो ड्रोन स्कूल है ना, टोटल फाइव ड्रोन स्कूल की प्लानिंग करी गई है, जिसमें से ये पहला ड्रोन स्कूल है जिसे ओपन किया गया है ग्वालियर शहर में। और जो अदर फोर सिटीज़ होंगी जहाँ पे आ, अलग जो पांच आपके ड्रोन स्कूल सॉरी पांच में से जो चार ड्रोन स्कूल हैं जिनको खोला जाएगा वो भोपाल, इंदौर, जबलपुर और सतना में उनको खोला जाएगा। ग्वालियर का जो ड्रोन स्कूल है ना, ये ना केवल मध्य प्रदेश के जो यूथ है उनको टेक्निक से जोड़ के आगे बढ़ाएगा, बल्कि साथ साथ में उनको रोज़गार यानी जो जॉब्स हैं उसके अपॉर्चुनिटीज़ भी प्रदान करेगा। तो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बात करते हैं फ्रेंड्स मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश में कुछ हम न्यूज़ देख लेते हैं, जैसे कि Madhya Pradesh will create first cyber tehsil of India. तो देखिए जब हम रिवाइज़ करते हैं ना तो हमें पुराना एकदम से याद आ जाता है कि अच्छा हाँ, फर्स्ट साइबर तहसील हमारी कहाँ पे क्रिएट हुई, मध्य प्रदेश में।
मध्य प्रदेश में जो इंदौर रेलवे स्टेशन है उसका नाम तांत्या भील जो ट्राइबल आइकन है उनके नाम पर किया गया। यहाँ पे मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना शुरू की गई। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो शहर है इंदौर, उसे इंडिया का पहला वाटर प्लस सर्टिफाइड सिटी घोषित किया गया। मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा आयुर्वेदा को प्रमोट करने के लिए देवन्या स्कीम को शुरू किया गया। यहाँ पे युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान शुरू हुआ और मध्य प्रदेश की सरकार ने अंकुर स्कीम को शुरू किया था। साथ ही साथ में यहाँ के जो सीएम है शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने रिनेम किया यानी होशंगाबाद का नाम चेंज करके नर्मदापुरम किया है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपकी सभी मध्य प्रदेश स्टेट से। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which state government has announced a special scheme जिसका नाम है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प। तो ये जो स्कीम है ये टी वर्कर्स जो चाय के बागानों में काम करते हैं श्रमिक, उनके लिए शुरू की गई है और इसकी अनाउंसमेंट करी है त्रिपुरा की सरकार ने। अब देखो इससे क्या फ़ायदा होगा, ये जो स्पेशल स्कीम है वो इंश्योर करेगी कि जितने भी टी गार्डन वर्कर हैं जो चाय के बागानों में काम करते हैं, तो उस चाय उनके हाउसिंग, राशन और उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा, यानी उनके आवास के ऊपर ध्यान दिया जाएगा, उनको राशन प्रोवाइड किया जाएगा और उनको वित्तीय सहायता भी ये जो स्कीम है वो सुनिश्चित करेगी। बात करते हैं त्रिपुरा की, तो कैपिटल है त्रिपुरा की अगरतला, सीएम है यहाँ के विप्लव कुमार देव और गवर्नर है यहाँ के सत्यदेव नारायण आर्य। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए, which state is set to become the first state in India to have a trillion dollar economy. देखिए हाल ही में पूछा गया है कि कौन सा ऐसा राज्य है जो कि ट्रिलियन डॉलर यानी आ, मतलब उसकी जो इकोनॉमी है वो ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचने वाली है। तो ऐसा जो स्टेट है वो कौन सा है? महाराष्ट्र। अब देखिए ऐसी इसके बारे में पता कैसे चला, तो महाराष्ट्र का जो अभी स्टेट बजट है वो पेश किया गया, उसी दौरान यहाँ के जो डिप्टी सीएम हैं अजीत पवार, उनके द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दी गई। तो बजट पेश करते हुए ही उन्होंने ये जो जानकारी है वो दी है। साथ ही साथ में ध्यान रखिएगा कि महाराष्ट्र ये पहला स्टेट बना है जिसने एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी को तैयार किया है। तो ये न्यूज़ भी पूछ सकते हैं कि कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना जिसने एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट पॉलिसी को तैयार किया है, तो आपका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र की बात आती है तो देखिए महाराष्ट्र ने चलो मोबाइल एप्लीकेशन और स्मार्ट कार्ड शुरू किए बस ट्रैवल के लिए। यहाँ पे कोविड वैक्सीन एम्बेसडर के लिए सलमान खान को अपॉइंट किया गया। वहीं देखिए महाराष्ट्र ने एक एमओयू साइन किया है आर आर एम आई के साथ में for technical support in electronic vehicle policy. और महाराष्ट्र बना पहला राज्य जिसने खुद का वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान को पास किया।
बात करें बार महाराष्ट्र के सीएम कौन है तो याद रखेंगे महाराष्ट्र के सीएम है इस टाइम पे उद्धव ठाकरे जी और यहाँ पे जो गवर्नर हैं वो हैं भगत सिंह कोश्यारी जी यहाँ के गवर्नर हैं। ठीक है, तो फ्रेंड ये तो बहुत बेसिक सी बातें हैं, सीएम और गवर्नर तो आपको ज़रूर याद होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, in March who presented the annual budget for Andhra Pradesh for the year 22-23। देखिए हाल ही में आंध्र प्रदेश का जो वार्षिक बजट है ये किसने पेश किया है? Right answer is Buggana Rajendra Nath. ये आंध्र प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। तो ये भी पूछ सकते थे देखिए कि बुगन्ना राजेंद्र नाथ ने हाल ही में किस राज्य का जो एनुअल बजट है वो पेश किया, तब आपका आंसर हो जाता आंध्र प्रदेश। तो दोनों तरीके से आपको बजट से ध्यान रखना है कि बजट पेश कौन करते हैं, किसने किया है, अगर कोई स्टेट बजट पेश हुआ है, और स्टेट का नाम भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये जो बजट है ना, इसका टोटल जो अमाउंट है वो है two lakh fifty six thousand two hundred fifty six crore रुपए का टोटल आउटले है, जिसमें स्कूल के ऊपर अराउंड ट्वेंटी सेवन थाउजेंड करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और इसमें जो शेड्यूल कास्ट सब प्लान है उसके लिए एलोकेट किए गए हैं अराउंड eighteen thousand five hundred crore rupees. तो वैसे आपको अलग-अलग अमाउंट स्टेट का ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है अगर आप सेंट्रल एग्जाम पे फोकस कर रहे हो। हाँ, अगर आप आंध्र प्रदेश से ही बिलोंग करते हो और वहीं का आप स्टेट एग्ज़ाम दे रहे हो तो आप बजट के बारे में पूरा ध्यान रखिए, बिल्कुल ए, ए टू जेड की किस चीज़ पे कितना खर्च करना है पैसा है, कितना एलोकेट किया है। बट सेंट्रल एग्ज़ाम में आपको सिर्फ और सिर्फ टोटल अमाउंट ध्यान रखना है, बजट किसने पेश किया वो ध्यान रखना है और स्टेट ध्यान रखनी है, that's all. इतना आप लोगों को करना है इस क्वेश्चन से। देखो आंध्र प्रदेश में इस टाइम पे सीएम कौन है तो आपको याद होगा वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी सीएम हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं विश्व भूषण हरिचंदन, यहाँ के गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन है, which state government has presented a three point two one lakh crore budget for twenty two twenty three fiscal. तो देखिए यहाँ पे टोटल अमाउंट ध्यान रखिएगा कि तीन लाख करोड़ रुपए का ये बजट पूरा पेश किया गया है। हाल ही में ये बजट पेश किया है वेस्ट बंगाल की सरकार ने। अब क्वेश्चन में ये भी बनेगा कि बजट पेश किया किसने है, तो आपका आंसर हो जाएगा चंद्रिमा भट्टाचार्य, जो कि यहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा जो है ये जो बजट है वो पेश किया गया है। ठीक है, तो दोनों तरीके से ध्यान रखिएगा। अब इसमें वही बात है, टोटल सिर्फ आपको ध्यान रखना है थ्री पॉइंट टू वन लाख करोड़ का ये जो पूरा बजट है वो पेश किया गया है। बात आती है देखो फ्रेंड वेस्ट बंगाल की, जिसकी कैपिटल कोलकाता है, सीएम है ममता बनर्जी, गवर्नर है यहाँ के जगदीप धनखड़। अच्छा, वेस्ट बंगाल की सरकार ने अभी एक ओपन एयर क्लासरूम प्रोग्राम शुरू किया जिसका नाम रखा परे शिक्षालय। जो वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट है ना, उन्होंने चार स्कॉच अवार्ड रिसीव करे फॉर इट्स स्कीम, जो भी उन्होंने स्कीम शुरू करी थी ease of doing business initiative के तहत, तो उसके लिए उनको चार स्कॉच अवार्ड्स भी प्राप्त हुए, तो ये ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है देखिए, recently the chief minister of which state resign from the post to pave the way for the formation of a new government in the state. आप सभी को पता है कि अभी हाल ही में कुछ स्टेट में चुनाव हुए, कुछ स्टेट में नई सरकार भी बनी। तो यहाँ पे उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य में नई सरकार के गठन का मार्ग प्रशस्त करने के लिए उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ये बात हो रही है गोवा स्टेट में, ठीक है। तो गोवा स्टेट में और यहाँ के जो सीएम प्रमोद सावंत जी थे, उन्होंने अपना जो रेजिग्नेशन है, जो इस्तीफा है, वो यहाँ की गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लई को राजभवन में सौंपा। अगर बात करते हैं प्रमोद सावंत जी की, तो 2019 में ये यहाँ के सीएम बने थे। ये यहाँ के थर्टीन्थ नंबर के सीएम के रूप में इन्होंने कार्य किया। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है आपका। अगला क्वेश्चन है, which state will launch door step delivery of digiti digitised land document, जिसमें खातियान और मैप भी इंक्लूड है इन द स्टेट. तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि कौन सा राज्य है जो कि राज्य में खातियान और मानचित्र सहित डिजिटल भूमि दस्तावेज की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करेगा। तो ये शुरू करेगा बिहार राज्य। देखिए अब इसमें होगा क्या, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो रेवेन्यू एंड लैंड रिफॉर्म जो मिनिस्टर है राम सूरत कुमार, उनके द्वारा दी गई। इसमें एक वर्ड आया है खातियान। खातियान क्या होता है? Khatian is a document for identification of land for determining possession, यानी आपकी जो भी भूमि है उस पर आपका कब्जा है, तो खातियान एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि उसकी पहचान करता है। तो ऐसे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी आपको डिलीवरी घर पे ही मिल जाएगी, यानी आपके डोर स्टेप, घर के दरवाजे पर ही आपको डॉक्यूमेंट प्राप्त हो जाएंगे। और बिहार ऐसा करने वाला पहला स्टेट बना है, ध्यान रखिएगा, जहाँ पे लोगों को ये जो फैसिलिटी है, उनके ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, वो उनके डोर स्टेप डिलीवरी पर ही मिल जाएंगे। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, बात आती है बिहार की, जिसकी स्टेब्लिशमेंट हुई 22 मार्च 1912 को। कैपिटल है बिहार की पटना। यहाँ के सीएम है नीतीश कुमार और गवर्नर है फागू चौहान। फोक डांसेस में देखिए विदेशिया, ये काफ़ी पूछते हैं, जाट, जाटिन, झुमरी, झिझिया, कजरी, पाइका और फागुआ। तो ये यहाँ के क्या है, फोक डांसेस हैं। फागू चौहान की स्पेलिंग इस तरीके से होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बुक। बुक का टाइटल है Soli Sorabjee life and times. तो आप देख सकते हैं ये बुक इन्हीं के ऊपर लिखी गई है, यानी ये इनकी बायोग्राफी है। अब ये जो इनकी बायोग्राफी है लिखी किसने है, तो सही आंसर देखिए यहाँ पे हो जाएगा अभिनव चंद्रचूड़ के द्वारा ये जो बायोग्राफी है इनकी लिखी गई है। अब देखो इस ये जो बुक है ना, इसकी अनाउंसमेंट हुई during the occasion of ninety second birth anniversary of Soli Sorabjee. इनके अभी नाइन्टी सेकेंड नंबर की जयंती थी, उसी के अवसर पर इस नई जो बुक है इसकी अनाउंसमेंट करी गई है। अब इस बुक में उनकी पर्सनल डिटेल के बारे में बताया गया है, उनके लाइफ के बारे में बताया है, उनके फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताया है। सोली सोराबजी की बात करते हैं तो देखिए ये हमारे फॉर्मर अटॉर्नी जनरल रहे हैं और इन्होंने दो बार सर्व किया है 1989 से 90 तक और उसके बाद 1998 से लेके 2004 तक। तो याद रखिएगा। अब साथ ही साथ में और बुक को भी रिवाइज करती हैं, जैसे देखिए जिमी सोनी ने अभी एक बुक लिखी जिसका टाइटल है the founders the story of PayPal. The blue book, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? अमिताभा कुमार के द्वारा। वहीं देखिए ex soldier captain Deepam Chatterjee के द्वारा बुक लिखी जिसका टाइटल है द मिलेनियल योगी। एक बुक है जिसका टाइटल है द ग्रेट टेक गेम और ये बुक लिखी है अनिरुद्ध। तो ये आपको ध्यान रखना है कि बुक एंड ऑथर से फ्रेंड डेफिनेटली एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है, तो आप इस टॉपिक को ज़रूर करके जाएं। अगला क्वेश्चन है who among the following has been appointed as the chairman of IRDAI, जिसकी फुल फॉर्म होती है insurance regulatory development authority of India. हाल ही में देखिए इसके अध्यक्ष पद के लिए किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे देवाशीष पांडा। तो देवाशीष पांडा ये हाल ही में बने हैं इरडई के नए चेयरमैन। इनका जो कार्यकाल है, टेन्योर है, ये तीन साल का होगा। बात करें देवाशीष पांडा की, ये 1987 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं यूपी कैडर से और ये रिटायर्ड हैं as a financial service secretary के पद से अभी जनवरी में ही रिटायर हुए। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, which company has been ranked first in the ministry of petroleum and natural gas Swachhata Pakhwada awards. देखिए ये जो अवार्ड्स है ना, स्वच्छता पखवाड़ा अवार्ड्स, इसमें किस कंपनी को पहला स्थान दिया गया है? सही आंसर हो जाएगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो इस कंपनी के, इस कंपनी को इसमें पहला स्थान मिला है। स्वच्छता पखवाड़ा जो अवार्ड्स है ना, ये प्रेजेंट किसने किए हैं, अगर ये पूछा जाए तो आपका आंसर होगा मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस हरदीप सिंह पुरी। तो इनके द्वारा जो अवार्ड्स हैं वो दिए गए हैं, इनका नाम भी ध्यान रखिएगा। इसी में सेकंड नंबर का जो अवार्ड है वो दिया है oil and natural gas corporation को और तीसरा जो प्लेस है वो गया है हिंदु, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which international golf player has been inducted into the world golf hall of the fame. हाल ही में देखिए world golf hall of the fame में किस इंटरनेशनल गोल्फ प्लेयर को शामिल किया गया है? तो आप सभी जानते होंगे ये काफ़ी ज़्यादा फेमस गोल्फ प्लेयर हैं टाइगर वुड्स। तो ये अभी हाल ही में शामिल हुए हैं इंटरनेशनल गोल्फ, जो world golf of the fame है उसमें अभी शामिल हुए। देखिए world golf hall of the fame ने अभी दो नए डिस्टिंग्विश्ड सर्विस अवार्ड्स भी पहली बार जो है प्रेजेंट किए हैं, तो इनके बारे में भी हमें याद होना चाहिए कि ये अवार्ड्स किसे मिले हैं। तो देखिए पहला जो अवार्ड है रेने पोवेल को दिया गया है चार्ले सिफोर्ड अवार्ड है इसका नाम। वहीं जो दूसरा अवार्ड है वो है लाइफ टाइम अचीवमेंट रिकग्नाइजेशन और ये अवार्ड मिला है पीटर उबेरोथ और लेट डिक फेरिस को। तो ये दो अभी जो नए सर्विस अवार्ड्स हैं ये अभी हाल ही में प्रेजेंट किए गए World Golf Hall of the Fame के द्वारा, तो ये भी आप लोग साथ ही साथ में ध्यान रखिएगा। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो देखिए star Indian golfer Jeev Milkha Singh ये पहले प्रोफेशनल गोल्फर बने पूरे वर्ल्ड में जिनको दुबई का गोल्डन वीज़ा जो है वो रिसीव हुआ। वहीं इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1958 में हुई। इसका हेडक्वार्टर है लॉसन स्विट्ज़रलैंड में और गोल्फ ओलंपिक स्पोर्ट्स का पार्ट बना 2016 में आफ्टर दी 112 ईयर्स के बाद में। अगला क्वेश्चन है who broke the record for the most matches captain in the ICC women's world cup surpassing former Australian counterpart Belinda Clark. देखिए यहाँ पे पूछा गया है कि जो पूर्व ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया प्लेयर हैं बेलिंडा क्लार्क, इनको पीछे छोड़कर आईसीसी महिला विश्व कप में कप्तानी करने वाले सबसे ज़्यादा मैचों का रिकॉर्ड किसने बना दिया है? तो ये बना दिया है मिथाली राज। मतलब सबसे ज़्यादा ये जो आईसीसी वर्ल्ड कप होते हैं ना वुमेंस की, उसमें इन्होंने कैप्टनशिप करी है। ये उन्होंने अचीवमेंट हासिल करी अभी वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट में जो मैच हो रहा था उसी दौरान। देखिए मिताली राज ने 24 वर्ल्ड कप गेम्स में अपनी टीम का नेतृत्व किया, यानी कैप्टन रही हैं 24 वर्ल्ड कप में, जिसमें 14 विक्ट्रीज, 8 लॉसेस और एक मैच का कोई भी रिजल्ट नहीं रहा था। वहीं अगर हम क्लार्क की बात करते हैं तो ये 23 मैचेस में कैप्टन रही, तो इनको पीछे छोड़कर मिताली राज आगे निकल गई हैं। कुछ स्पोर्ट न्यूज़ की बात करते हैं तो देखिए आईपीसी यानी इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी ने रशिया और बेलारूस के जो एथलीट्स हैं उनको बीजिंग विंटर पैरालंपिक से बैन कर दिया है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और प्रियंका नुटक्की ये ट्वेंटी थर्ड नंबर की वुमेन ग्रैंड मास्टर बनी भारत की, पूछा जाएगा डायरेक्ट क्वेश्चन ये आपका। इसके अलावा देखिए मिताली राज से एक और न्यूज़ अभी हाल फिलहाल आपने सुनी होगी कि ये पहली वुमेन क्रिकेटर बनी है जो छः वर्ल्ड कप में अपीयर हुई, यानी उन्होंने छः वर्ल्ड कप में पार्टी भाग लिया है। और अगर ओवरऑल क्रिकेटर की बात करते हैं तो ये तीसरे नंबर पे है, लेकिन वुमेंस में पहले नंबर पे हैं। इसके अलावा देखिए पूजा जातियान ये पहली इंडियन बनी है जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है पैरा आर्चरी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स न्यूज़ है, इनको आप याद रखिएगा। तो फ्रेंड आज की वीडियो के हमारे सभी क्वेश्चन हो जाते हैं। लास्ट यानी सैटरडे आप लोगों से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। देखिए पहला क्वेश्चन था कि जो अकबर की बायोग्राफी है, यानी अकबर के ऊपर जो बुक लिखी गई है अकबरनामा, ये किसने लिखी है? तो ये अबुल फजल ने लिखी है। सेकेंड क्वेश्चन ये था कि पांड्या डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे? तो आपका आंसर हो जाएगा महावरामन राजसिम्हा सेकेंड। तो बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर करे हैं। आज के कमेंट है शशिकांत, यश के and Priya. Thank you so much कि आप लोग कमेंट करते हैं और आपकी वीडियोस, आपको हमारी वीडियोस से बहुत मदद मिलती है और इन्फॉर्मेशन आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिलती है, तो ये देख के और भी ज़्यादा हमें अच्छा लगता है। तो आप ऐसे ही वीडियोस को देखते रहें और कमेंट ज़रूर करते रहें, ठीक है। चलिए आज के क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, देखिए किस मंत्री ने गुजरात में सागर परिक्रमा की शुरुआत करी? तो आपको यहाँ पे मिनिस्टर का नाम बताना है। सेकंड क्वेश्चन है, the reign of which dynasty is regarded as a golden age of South India, यानी किस राजवंश के शासनकाल को दक्षिण भारत का स्वर्णयुग माना जाता है। तो आज की video हमारी यहाँ पे होती है finish. Thank you so much आपकी video देखने के लिए। आपने पूरी video देखी, हमें बहुत अच्छा लगा, आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिली और आपको इनसे काफ़ी मदद भी मिलती है। तो प्लीज़ अगर video आपको इतनी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें, आप इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल पे नए हैं तो subscribe ज़रूर करें ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। Thank you.